क्या आपको पता है कि भगवान श्री कृष्ण को बासुनरी किस ने दी थी? जब भगवान श्री कृष्ण ने द्वापर युग में धर्ती पर जन्म लिया, तो सभी देवता, भगवान, सुर और शिव मुनिभेश बदलकर एक एक करके बाल कृष्ण से मिलने आ रहे थे, यह देख भगवान शिव के मन में भी अपने प्रिय प्रभु से मिलने की इच्छा उत्पन हुई, पर यह सोचकर रुके हुए थे कि बाल कृष्ण के लिए उपहार के रूप में क्या दिया जाए, तब ही भगवान शिव को दधीची रिशी की शक्तिशाली हड्डियां याद आती हैं, माना जाता है कि रिशी दधीची ने धर्म के लिए अपने शरीर को त्याग दिया था और अपनी सबसे शक्तिशाली हड्डियों को देवताओं को दान में दे दिया था, भगवान शिव ने उन हड्डियों को तराश कर एक अत्यंत सुन्दर बानसूरी बनाई, जब भगवान शिव बालकृष्ण से मिलने धर्ती पर पहुंचे, तब उन्होंने वह बानसूरी उन्हें भेंट कर दी, वो सुन्दर भेंट कृष्ण भगवान को बहुत पसंद आ तरी का जिवान को पस्वान शिव बानसूरी उन्हें भगवान आद हो भानसूरी बास्ने साना स्वान आपवाने को यान शिव बालकृष्ण madam मुझा.